आज मैं बना रही हूँ एक बहुत ही spicy सी पत्ता गोबी और मटर की recipe इसके लिए एक pan में दो बड़े चमच तेल डालेंगे तेल गरम हो जाए फिर इसमें एक छोटे चमच जीरा डालेंगे मैंने यहाँ पे एक छोटे चमच लेसन, एक छोटे चमच अद्रक और एक हरी मिर्च को बारीक बारीक चॉप कर लिया है यह इसमें आड़ कर देंगे इसे हलका सा roast कर लेंगे लगबख 30 सेकेंड के लिए अब इसमें दो medium size का slice किया हुआ प्याज आड़ करेंगे प्याज को भी हलका सा roast कर लेंगे लगबख 2 से 3 मिनट के लिए प्याज हलकी brown हो जाए फिर इसमें एक बारीक कटा हुआ टमाटर आड़ करेंगे आप इसकी जगँ पे टमाटर का प्यूरे भी आड़ कर सकते हैं इसी के साथ इसमें आधा चोटी चमश नमक डालेंगे अब इसे 5 से 6 मिनट तक कुक करेंगे जब तक कि टमाटर अच्छे से मशी हो जाए टमाटर अच्छे से पक चुका है तो इसमें थोड़े से मसाले आड़ करेंगे आधा चोटी चमच हल्दी, एक चोटी चमच काश्मीरी लालमेच पाउदर, एक चोटी चमच धनिया पाउदर इसे वापिस से एक मिनट तक कुक कर लेंगे बस आले पक चुके ने, तो अब इसमें तीन कप स्लाइस किया हुआ पता गुबी अड़ करेंगे इसी के साथ इसमें आधा चोटी चमच नमक डालेंगे इसे मिक्स कर लेंगे, और इसे कवर करके कुक करेंगे लगवग 8 से 10 मिनट के लिए इसे बीच बीच में चलाते रहेंगे पता गुबी अल्मोस्ट पक चुका है तो इसमें 3-4 ही कप जितना मटर आड़ करेंगे मैंने याँ पे फ्रोजन मटर यूज किया है अगर आप फ्रेश मटर यूज कर रहे हैं तो या तो उसे बॉयल करके आड़ करें या फिर जब मैंने पता गुबी आड़ किया था उसी थाइम आप मटर भी आड़ कर दे जिससे कि पता गुबी और मटर दोनों भी अच्छे से कुक हो जाए मटर डालने के बाद इसे वापिस से अच्छे से मिक्स करके कवर करके कुक करेंगे 2-3 मिनट के लिए पता गुबी और मटर दोनों ही चीज़े अच्छे से कुक हो चुकी है तो इसमें एक सैशे मैजिक मसाला एड़ करेंगे जो कि इसे और जादा स्पाइसी और और जादा टेस्टी बनाएगा मैजिक मसाला डालने के बाद इसे वापिस से एक मिनट तक कुक करेंगे का गुबी मटर की रिषपी को ट्राई करें और अगर ट्राई करने के पद पसंद आए तो मेरे वीजियो को लाइक और मेरे चानल को सब्सक्राइब करना पर रिकुल ना भूले थैंक यू बबाई और सी यू अगें दुक मैं नेक्स्ट वीडियो